दोस्तों, आपने समर के सीजन में लोगों को अपनी छतों पर पानी डालते हुए देखा होगा और साथ ही अगर किसी को फीवर हो जाता है तो उसको ठंडे पानी की पट्टियां करते हुए देखा होगा, क्योंकि उन दोनों सिचुएशंस में हमें कमरे को ठंडा करना होता है और साथ ही फीवर के टेम्परेचर को कम करना होता है। तो ऐसे में हम एग्जैक्टली कौन सी प्रोसेस का यूज करते हैं? तो देखिए, ऐसे में हम लोग यूज करते हैं Thermal Equilibrium प्रोसेस। कई बार गलतफहमी ये हो जाती है कि छत के ऊपर ठंडा पानी डालते हैं तो ये जो ठंडक है वो नीचे वाले कमरे में पहुंचेगी, जबकि ऐसा होता नहीं है। कमरे की जो हीट होती है वो हमेशा ऊपर वाली ठंडक को, कूलनेस को फॉलो करती है और इस तरीके से कमरा ठंडा हो जाता है। जैसे कि मैं इस गर्म आयरन के ऊपर जिस तरीके से पानी डालता हूं वैसे ही पानी की बूंदें जो है वो वेपर में कन्वर्ट हो जाती हैं। इसका मतलब जो हीट है वो बेसिकली इस ठंडक को फॉलो कर रही है और उसकी वजह से ये स्टेट ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। इसी डेमोन्स्ट्रेशन में आप एक और इफेक्ट देख सकते हो कि जैसे ही वाटर ड्रॉपलेट्स इस आयरन के सरफेस पर पड़ती हैं वैसे ही ड्रॉपलेट का नीचे वाला हिस्सा तुरंत वेपर बन जाता है और वो ऊपर वाले हिस्से को इस सरफेस से आइसोलेट कर देता है, जिसकी वजह से आपकी ड्रॉपलेट्स इस पर ट्रेवल करती हुई नजर आती हैं। इस इफेक्ट को Leidenfrost Effect कहा जाता है।